Hello friends, welcome back to my channel. अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो तो आपको पता होगा कि कुछ समय पहले मैंने castrol इंडिया बाय किया था और उसमें मैंने स्टॉप लॉस और टारगेट भी बताया था। तो उसमें मेरा स्टॉप लॉस था 138 और अगर आप देखेंगे यहाँ पे कुछ हमने बाय किया और कंटिन्यूसली दो तीन दिन वो नीचे आया, लेकिन वो 140 तक ही नीचे आया और मेरा स्टॉप लॉस था 138। तो स्टॉप लॉस हमारा बिल्कुल भी ट्रिगर नहीं हुआ है, स्टॉप लॉस के आसपास भी प्राइस नहीं आया है। और आज अगर आप इसमें देखेंगे तो ज़बरदस्त तेज़ी इसमें हम देख रहे हैं, ऑलमोस्ट फाइव परसेंट का हाई ये लगाने वाला है। और अभी ये चल रहा है 1.64% अभी ये हाई है। और इसमें मैंने शॉर्ट टर्म के लिए मेरे टारगेट्स है 154, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के लिए मैं इसको बाय करने की अभी सोच रहा हूँ क्योंकि प्रोमोटर्स होल्डिंग इसकी है 51% जो कि काफ़ी अच्छी है। म्यूचुअल म्यूचुअल फंड्स के पास ये कम है, 2.2% है। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास ये 14.46% है और फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास ये 12.3% है। मतलब एफ आईज और डी आईज का मिला के कुछ तो भी 26% से ज़्यादा उनके पास है। और रिटेल इन्वेस्टर्स के पास ये काफ़ी कम है, मतलब 14% सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है और अदर पार्टीज़ के पास 6.28% है। और अगर आप देखेंगे पिछले कुछ दो चार महीने का डेटा देखेंगे तो एफ आईज़ ने इसमें अपनी होल्डिंग्स थोड़ी बढ़ाई है। और castrol मतलब उनके सेक्टर में तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग इनका पोजीशन है। और अगर टेक्निकल एनालिसिस में भी देखें तो यहाँ पे डेली कैंडल पे हमें inverted head and shoulder pattern का फॉर्मेशन कुछ समय पहले ही हमने ट्रैक किया था। ये देखिए, ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर है जो कि काफ़ी बुलिश पैटर्न माना जाता है। और सेम पैटर्न के साथ हमने एचपी को ट्रेड किया था, तो वो ट्रेड भी आपने अगर देखा होगा तो आप जानते होंगे कि कितना अच्छा प्रॉफिट हमने हिंदुस्तान पेट्रोलियम में भी बुक किया और अभी भी वो बुलिश ही है, अभी भी चल रहा है। तो उसके वजह से मैं जानता हूँ कि इसका फ्यूचर काफ़ी अच्छा होने वाला है। और ये सिंपल सिंपल थिंग्स ही मार्केट में काम करती है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो कभी भी ऐसी ऐसी कंपनीज में इन्वेस्ट करिए जो आप पर्सनली यूज़ करते हो, जिनके प्रोडक्ट्स अगर आपको पॉसिबल है तो। तो ये सिंपल फिलोसॉफी है। इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर यहाँ से एग्जैक्टली शुरू हुआ था 144 के लेवल से, तो वो भी उसने आज क्रॉस किया है, तो वो भी एक काफ़ी बुलिश सिग्नल हमें मिल रहा है। और अगर आप वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो ये एक रेजिस्टेंस 154 का क्रॉस करे तो फिर काफ़ी अच्छे इसमें मूव आ सकते हैं। और एक इसमें बात है, अगर आप देखें मंथली टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें तो ये एक ट्रेंड लाइन थी, मतलब जो मंथली टाइम फ्रेम पे जो एक डाउन ट्रेंड इसका चल रहा था वो भी कुछ समय पहले ख़त्म हो चुका है और हायर टॉप हायर बॉटम का कंफर्मेशन भी हमें मिल चुका है।
और अगर आप देखें आर एस आई 2018 से इसका 40 के नीचे था, तो बार बार रेजिस्टेंस ही मिल रहा था। अभी कुछ समय पहले इसने 40 के ऊपर आया है, मतलब इसने मंथली टाइम फ्रेम पे भी, बड़े टाइम फ्रेम पे भी हमें सिग्नल दे दिया है कि अभी ये बेरिश इसका ट्रेंड खत्म हो चुका है। वीकली पे भी ये हायर टॉप हायर बॉटम का कंफर्मेशन हमें मिल चुका है और वीकली टाइम फ्रेम पे ये तो 60 के ऊपर आ गया है। और 60 रेजिस्टेंस कैसे काम करता है, आर एस आई 60 क्या काम करता है, ये तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, तो वो भी आप देख सकते हैं। वो भी एक काफ़ी बुलिश सिग्नल हमें मिल रहा है। और डेली टाइम फ्रेम में भी इसमें काफ़ी अच्छा वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, तो वो भी एक काफ़ी अच्छा सिग्नल है। तो शॉर्ट टर्म मेरा इसमें टारगेट था वन फिफ्टी फोर, लेकिन अभी मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहा हूँ। तो ये एक एजुकेशनल वीडियो है, एजुकेशनल पर्पज़ से मैं आपके साथ ये सब शेयर कर रहा हूँ। ये कोई भी बाय या सेल रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग प्लान कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी कंपनी है castrol, मैं पर्सनली इस पर बहुत बुलिश हूँ, तो अभी मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने वाला हूँ। और अगर आप चाहते हैं मैं ऐसे वीडियोज़ आपके लिए लेके आऊँ जिसमें मैं पोर्टफोलियो कैसे डिज़ाइन करना है वो आपके साथ शेयर करूँ, तो ज़रूर बताइए। Thank you so much.